नई दृष्टि ज्ञान विज्ञानी, नई दृष्टि मोक्ष प्रदानी, नई राह क्रम मार्गी, नई राह हो दादाई।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय सच्चिदानंद, जय श्री कृष्ण। दोस्तों, आपका स्वागत है दादा भगवान फाउंडेशन के इस कार्यक्रम में जिसका नाम है नई दृष्टि नई राह, जिसमें अक्रम विज्ञान यानी stepless path of self realization क्या है ये हम जान पाएंगे। साथियों, हमारे अंदर आत्मा से जुड़े कुछ ऐसे सवाल हैं जो उठते तो हैं लेकिन उनके जवाब हमें मिल नहीं पाते। इसी वजह से self realization के रास्ते पर हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं। सवाल जैसे कि जीवन का हेतु यानी मकसद क्या है, हमें दुख क्यों होते हैं, जीवन कैसे जीना चाहिए, अक्रम विज्ञान स्टेपलेस पाथ क्या है, जीवन में सुख को कैसे महसूस करें। आपके मन में ऐसे सवाल उठ रहे हैं ना? तो चलिए हमारे चहेते आत्मज्ञानी दीपक भाई से इन सवालों का जवाब पाएं।
इतना सिस्टमेटिक ऑर्डर है इस ज्ञान में, इस विज्ञान में, कि ज्ञानी स्वयं अपने माइक सामने वाले को दे करके कहते हैं कि मुझे प्रश्न कीजिए। यानी ये कौन सी विधा निकली इस धरती के ऊपर कि प्रश्नों की बौछारें आ रही हैं, अग्नि बाण आ रहे हैं और ज्ञानी की दृष्टि से इतनी शीतलता, इतने शांत उत्तर आ रहे हैं कि अनंतता का रास्ता खुलता चला जा रहा है। ये इतना अभूतपूर्व विज्ञान मुझे कोई अभी तक के अध्यात्म में भारत में कहीं नहीं मिल रहा है कि डायलॉग मेथड से, क्वेश्चन आंसर मेथड से पूरी चीज को इंडिविजुअल डायग्नोसिस करके लाइक ए डॉक्टर पूरी एक एक बीमारी को तलाश करके ऑपरेशन तत्काल कर डालते हैं।
वही
ये इतना बड़ा विज्ञान कहाँ से आ गया? मैं कोटि कोटि नमन करता हूँ इस विज्ञान के लिए और दादा आप सब निरुमा के लिए कि ये पूरे विश्व को इसकी तात्कालिक जरूरत है।
कृष्ण भगवान ने अर्जुन को जो भी बात बताई वो प्रश्नोत्तरी रूप थी। परिप्रश्न न, बार बार तू पूछ और तेरा समाधान पाले। महावीर भगवान ने भी उत्तराध्ययन सूत्र हजारों प्रश्न हैं गौतम स्वामी ने पूछे, वो भी प्रश्नोत्तरी थी। यहाँ ने दादाजी की पूरी जीवन प्रश्नोत्तरी रूप से ही सत्संग हुआ था, क्योंकि वो बताते थे कि जब लास्ट जो फाइनल कक्षा की बात है, अंतिम पीएचडी लेवल की बात, वहाँ प्रवचन नहीं रहता है, प्रवचन इंटरमीडिएट स्टेज में रहता है। अंतिम कक्षा में तो बोलने का कर्तापन रहता ही नहीं है, पूछने वाले पूछेंगे तो उसके निमित्त से अपने आप वाणी निकल जाती है। और वो लास्ट विज्ञान है जो स्पिरिचुअल विज्ञान बोला जाता है, अध्यात्म विज्ञान। वहाँ लास्ट स्टेज की बात जब कृष्ण भगवान, महावीर भगवान, वशिष्ठ मुनि और रामचंद्र जी के बीच में भी प्रश्नोत्तरी सत्संग था, तो वही लेवल का ये प्रश्नोत्तरी सत्संग हो रहा है। और इसका एंड रिजल्ट तो मन का समाधान हो गया, उतना ही नहीं, मन का विलय हो जाता है, ग्रंथियों का विलय हो जाता है और राग द्वेष का भी विलय हो जाता है और मोक्ष मार्ग खुला हो जाता है। और ये लेवल का जब तक सत्संग नहीं मिलता है वहां तक मोक्ष की प्राप्ति भी होनी दुर्लभ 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 है। ये तो बहुत दादाजी बताते थे कि लाखों लोगों की पुण्य जागी है, इसके लिए खुद बताते थे हमारे भीतर में dada bhagwan प्रकट हुए, लोगों की पुण्य जागृत हो गई है। कलयुगी लोग जो कितने दुखों दुखों भुगत के मुक्ति झंखते थे, तो उनके लिए ज्ञानी का अवतार हुआ dada bhagwan का। और आज कृपा की बात यह है कि वो सिलसिला ज्ञान का मार्ग चालू रहा, पीछे परंपरा चालू रही, और विज्ञान भी अजोड़ विज्ञान ऐसे ही वाणी द्वारा, निरुमा की वाणी द्वारा, दीपक भाई की भी वाणी द्वारा विज्ञान ही खुला हो रहा है। जो जो विज्ञान जगत को जरूरत है, ऐसे विज्ञान ही खुला हो रहा है। वही dada bhagwan की कृपा है। कितने अवतारों से उनकी यही भावना थी, सारे विश्व में ऐसी बात समझ में आनी चाहिए ताकि संसार में तमाम दुखों से आदमी जीव मात्र मुक्ति पाए। और वो अनुभव में आता है कि आज ये विज्ञान जितना फैलेगा सारे दुनिया में विश्व शांति में सुख और शांति फैलाएगा ही फैलाएगा।
ये इसी को ही समझ करके सारे शास्त्र भी समझ में आते हैं कि ज्ञान विधि के बाद में ही वास्तव में गीता, उपनिषद, भागवत और जितने भी हमारे बने हुए शास्त्र, वो एक्चुअली इस ज्ञान के बाद ही समझ में आते हैं कि आत्म तत्व कितना विराट है और कितना शक्तिशाली है कि उसके सवाल है ही नहीं, ये उसके तुलना में ही नहीं है।
मगर वो आत्मा तक पहुंचने की दृष्टि dada bhagwan ने एक ज्ञान विधि से दी। वो उनकी बहुत अद्भुत शोध खोल है dada bhagwan की, कि कौन सी ऐसी चीज प्राप्त कराए ताकि ये दृष्टि बदल जाने के बाद उसको निर्दोष जगत दिखे और तमाम शास्त्रों का समाधान अपने आप ही मिले।
बस कृपा करो दीपक भाई के ये जनरेशन।
यानी ये आत्मा का अनुभव ऐसी चीज है कि उसके जो भी शास्त्र है वो आत्मा प्राप्त करने की दृष्टि है और आत्मा प्राप्त करने की अंगुली निर्देश करते हैं।
जी।
और आत्मा प्राप्त होने के बाद में हमारी जो अवस्था, हमारी जो कक्षा आती है वो आत्मा प्राप्त होने के बाद की कक्षा है। और सभी शास्त्र आत्मा प्राप्त करने के लिए अंगुली निर्देश किया है।
जी।
तो ये अपने आप हमें जो दृष्टि मिलती है वो तमाम शास्त्र से ऊपर की दृष्टि मिली, उसका प्रूफ हो जाता है, क्योंकि हमें जो मिला अपने आप शास्त्र आसानी से समझ में आ जाते हैं।
जी।
और आगे की आत्मज्ञान होने के बाद केवल ज्ञान में कैसे जाए, वो पुरुषार्थ के लिए हमारा सत्संग है। ये परमहंस की सभा बोला जाता है कि ये आत्मा परमात्मा की ही बात यहाँ हो जाती है और केवल ज्ञान के रास्ते पे कैसे पुरुषार्थ करे उसका विज्ञान, उसकी समझ खुली हो जाती है।
पेड़ अपने फल दूसरों को देकर सुख पाता है, ऐसे ही हम भी दूसरे जीवों या आत्माओं को सुख देकर अपनी जिंदगी में सदा के लिए सुख को महसूस कर सकते हैं और दुखों से सदा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन इसके लिए आई यानी मैं, माई यानी मेरा का फर्क समझकर आई से माई को अलग करने का मेथड समझना जरूरी है ताकि self realization संभव हो सके। तो चलिए इसे समझने के लिए चलते हैं अगले सेगमेंट की ओर।
कि जैसे आपने बताया क्रमिक मार्ग और अक्रम मार्ग, तो जो क्रमिक मार्ग में जो साधु रहते हैं वो तो संसार का सब त्याग देते हैं, यहाँ तक कि वस्त्र भी नहीं रखते। और अपन को बताया जा रहा है कि अपन राग द्वेष से बचें, लेकिन जब अपन संसार में रहेंगे तो सर्विस में जाएंगे तो वहाँ राग द्वेष होगा, परिवार में राग द्वेष होगा, तो इसके लिए अपन को बहुत ज्यादा पुरुषार्थ करना पड़ेगा, यानी अपनी शक्ति लगाना पड़ेगी। इससे बेहतर उसमें तो कुछ करना ही नहीं पड़ेगा, केवल आत्मा की भजना करनी है, तो वो जल्दी मोक्ष में पहुंचेंगे।
नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है। वो प्रैक्टिस करते हैं, कसरत, त्याग की प्रैक्टिस करते हैं। त्याग करने वाला को त्याग करा दिया इधर, अहंकार ममता का त्याग हो गया, आत्मस्वरूप का ग्रहण हो गया। वो तो अहंकार में रह के त्याग करता है, मुझे वाइफ नहीं चाहिए, बच्चे नहीं चाहिए, पैसे नहीं चाहिए, घर नहीं चाहिए, कपड़े नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए, वो नहीं चाहिए। त्याग करते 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 लास्ट में समझ में आएगा कि क्रोध का त्याग करो, मान का त्याग करो, लोभ का त्याग करो। करते करते एब्सोल्यूट प्योर होगा खुद, तब आत्मा का साक्षात्कार होगा। हमें तो कृपा से ही मिल गया है। <coughs> और वो ये काल में मन वचन का है कि एकता योग टूट गया है, एकात्म योग टूट गया है, तो देह का त्याग होगा। देह से उपवास किया है, मन में हो जाएगा केक हमारे लिए फ्रिज में रखो, कल खाऊंगा मैं। देखो मन खाने में चले जाता है, तो ये एकता नहीं है तो दूसरा फायदा मिलता है। देह खाने में है तो मन आत्मा में, चलो मुझे, मैं खाने वाला ही नहीं, आत्मा हूँ, शुद्ध आत्मा। तो कृपा से ही आत्मा का पुरुषार्थ चालू हो गया है। ये पकड़ के चलो, अभी वो रास्ता तो टूट गया है, क्रमिक मार्ग फ्रैक्चर हो गया है, आज पूरा फल मिलने वाला ही नहीं, नो एक्सेप्शनल केस। यानी बेचारे मेहनत करेंगे मगर प्राप्ति कुछ नहीं होगी, क्योंकि त्याग करने आत्मा का स्वरूप को नहीं, सोने को पहचानना है तो सोने के गुणधर्म जानने चाहिए। हम क्रिया करेंगे, मंत्र करेंगे, झाप करेंगे, गर्म करेंगे, अरे भाई ये क्रिया करने से सोना नहीं मिलेगा। उसके गुण पहचानो और गुण की जागृति में रहो। तो ये आत्मा के गुण जानता नहीं और देह की प्रकृति के गुण को ही कंट्रोल करने जाता है, त्याग कराते रहता है। और वो भी उनका पूर्व कर्म है, पूर्व भव में भावना की थी तो त्याग का उदय है, और करने वाला है वहां तक आत्म साक्षात्कार नहीं हो पाएगा।
पेड़ अपने फल दूसरों को देकर सुख पाता है, ऐसे ही हम भी दूसरे जीवों या आत्माओं को सुख देकर अपनी ज़िंदगी में सदा के लिए सुख को महसूस कर सकते हैं और दुखों से सदा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन इसके लिए आई यानी मैं, माई यानी मेरा का फ़र्क समझकर आई से माई को अलग करने का मेथड समझना ज़रूरी है ताकि self realization संभव हो सके। तो चलिए इसे समझने के लिए चलते हैं अगले सेगमेंट की ओर।
अक्रम विधि और विपश्यना में क्या फर्क है? आप विपश्यना करते हो?
तो आपको मालूम होगा क्या फायदा हुआ आपको।
ये विधि में और उसमें फर्क क्या है, ये पूछ रहा हूँ।
फर्क बहुत है, उसमें करना पड़ता है और इसमें कर्तापन ही छूट जाता है, इतना डिफरेंस है।
अच्छा
और कर्तापन छूट गया तो अहंकार मिट गया, अहंकार मिट गया तो कर्म बंधन खत्म हो गया, कर्म बंधन खत्म हो गया तो मुक्ति होके रहेगी। और वहां कुछ करते हैं, करने से ही कर्ता भाव से कर्म बंधन होता है। अच्छा करो तो पुण्य बंधन। और ध्यान में बैठे और घर में वाइफ डिस्टर्ब करती है, आप तो कुछ काम करते नहीं, बस ध्यान में बैठ गए, इतना बच्चे को कौन ध्यान रखेगा, तो हमें द्वेष होते रहेगा, समझती नहीं इतना अच्छा करता हूँ तो द्वेष के कर्म बीज, और द्वेष के भी बीज डालोगे और ध्यान करते हो तो पुण्य का भी बीज डालोगे, और बाद में फल तो भुगतना ही पड़ेगा। यानी गलत नहीं है, वो डेवलपिंग स्टेज में सही है।
अच्छा,
और बुद्ध भगवान ने वो मार्ग बताया और धीरे धीरे आगे बढ़ने की बात बताई है। और भगवान महावीर का मार्ग बहुत आगे का है, बुद्ध भगवान से भी बहुत आगे की बात भगवान महावीर ने बताई, और ये भगवान महावीर के हृदय की बात है। समझ में आया आपको? क्या नाम है आपका?
इंद्रजीत।
आप सचमुच इंद्रजीत हो?
हाँ,
आपका नाम इंद्रजीत है कि आप सचमुच खुद ही इंद्रजीत हो?
हाँ, ये तो नहीं पता।
ये तो शरीर का नाम दिया गया है, लेबल पहचानने के लिए।
हाँ बिल्कुल।
अपने खुद कौन है उसको पहचानना है।
अच्छा
हम विपश्यना में क्या करते हैं कि बस मैं ध्यान करता हूँ, मैं कौन? मैं ही इंद्रजीत। तो फाउंडेशन में ही रॉन्ग बिलीफ है कि बस मैं 1 घंटा ध्यान करता हूँ, सब इंद्रियों को मैं देखता हूँ, श्वास उश्वास को देखता हूँ, संवेदना को देखता हूँ, और मैं कौन हूँ? इंद्रजीत हूँ। और इंद्रजीत होके जो भी करोगे ओके उसमें कर्म बीज डालते ही जाओगे, क्योंकि मैं इंद्रजीत हूँ, रॉन्ग बिलीफ है, वहाँ ही कर्म बंधन होता है। और मैंने ये किया, मैं ध्यान किया 1 घंटा 2 घंटा, तो मैंने किया और मैं इंद्रजीत, वही बीज है। क्या करते हो वो कर्म बंधन का कारण नहीं है, और क्या मानते हो वो कर्म बंधन का कारण है। अर्जुन सारी लड़ाई की फिर भी एक कर्म बंधन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि वो खुद की उनकी दृष्टि बदली हो गई थी, मैं अर्जुन नहीं, मैं आत्मा हूँ और मैं करता नहीं हूँ, करने वाला मैं नहीं हूँ। तो ये बाद में क्रिया कोई भी प्रकार की हो गई मगर कर्म बंधन नहीं हुआ। समझ में आता है?
ठीक
यानी जो भी करे मगर मैं खुद कौन हूँ ये पहचान वो मुख्य चीज है।
ठीक।
यहाँ अक्रम विज्ञान में वो सबसे पहले प्राप्त हो जाता है, मैं खुद कौन हूँ और उससे उसके साथ में ये करने वाला कौन है। हम जितना भी इच्छा करते हैं सब कर सकते हैं कि कोई रुकावट आती है, कोई रोकता है नहीं, हमें जो भी हमारी मनमानी करनी है कर सकते हैं कि नहीं हो जाता है। अभी सुबह 4 बजे उठना है तो अलार्म रखना पड़ता है कभी, तो फिर हमारे हाथ में उठने की सत्ता कि कोई अधीन है।
दूसरे
हाँ, तो इसे संसार में अब चेक करो कि नहीं खाना तो बोले मैं जितना भी खाना चाहता हूँ खा सकते हो, तो भी कंट्रोल नहीं भाई, मेरे से दो ही तीन ही रोटी खा गई, चौथी नहीं खा सकता, मुझे तबीयत नहीं रहेगी मेरी अच्छी। तो खाने में हमारे हाथ में नहीं है, उठने में हमारे, रात को नींद तो अपने हाथ में होगी ना, जब भी सोना है चलो 3 बजे दोपहर में सो जाना है या 7 बजे शाम को सो जाना है, और रात को 3 बजे उठना है, हम कभी भी सो सकते हैं, कभी भी उठ सकते हैं, हमारे कंट्रोल में है। तो किसके कंट्रोल में होगा, कौन कराता होगा?
कोई ना कोई शक्ति होगी।
हाँ, कौन है वो, जिंदा है या मैकेनिकल है, वो जानने की जरूरत है। तो फिर ध्यान खुद करता होगा कि कोई कराता होगा, बहुत बड़ा प्रश्न है। और जो कोई कराता होगा और हम माने मैंने किया, वही अहंकार है, और कर्ता भाव उसी से कर्म बीज गिरते हैं। क्योंकि हम रॉन्ग बिलीफ में है कि भाई कराने वाला कोई अलग है और मैं मानता मैंने किया, और रॉन्ग बिलीफ गुनाह लगेगा। ये गुनाह का दंड इस संसार में भुगतना पड़ता है। वो गुनाह बंद हो जाना चाहिए। सच्चा करने वाला कौन है उसको पहचानो, और मैं खुद कौन हूँ उसको पहचानो। समझ में आया आपको? यहाँ ये ज्ञान मिल जाएगा आपको, परसों रखा है ज्ञान विधि, उसमें ये ज्ञान मिलेगा। बाद में आपको जो भी करना है करो, विपश्यना करनी है कि कुछ भी मंत्र जाप करने हैं कि बाद में आगे के रास्ता आपको मिल जाएगा। इंद्रजीत का हिसाब है वो करेंगे, और आप खुद आत्मा हो, उसकी आपको जागृति मिल गई, बाद में आप जुदा रह सकते हो। बाद में कर्मों का हिसाब है पूरा करना है आत्मा में रह के। समझ में आया आपको?
दोस्तों, यह 2 घंटे का प्रयोग यानी आत्मा को इस शरीर से अलग करने का तरीका आपको कोई ऐसा आत्मज्ञानी ही समझा सकता है जिसने स्वयं इस ज्ञान को पाया हो। तो अब हमारे चहेते आत्मज्ञानी दीपक भाई आपको इस अक्रम विज्ञान के अनलिमिटेड यानी असीमित रोशनी से रूबरू करवाएंगे। ध्यान से सुने, शायद आप इस ज्ञान के खजाने से अपने अंदर के आत्मा रूपी हीरे की चमक को पहचान पाएं।
नई दृष्टि ज्ञान विज्ञानी, नई राह अक्रम मार्गी, नई राह हो दादाई, अहो प्रत्यक्ष है ये ज्ञानी, अहो प्रत्यक्ष है ये ज्ञानी, अहो प्रत्यक्ष है ये ज्ञानी, अहो प्रत्यक्ष है ये ज्ञानी।